Hey guys, how are you all? I hope you all are good. आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ चुकी है और ये अलर्ट है। Delhi UNIVERSITY की 2020 के जो एडमिशन की डेट्स हैं अंडर ग्रेजुएट लेवल के लिए वो रिलीज़ हो गई हैं, बट इट्स नॉट कंफर्म और ये Delhi UNIVERSITY की वेबसाइट पे भी नहीं है बिकॉज शायद ये ऑफिशियल नहीं है, बट फिर भी आप इसको मान सकते हैं बिकॉज ये इंडिया टुडे की आर्टिकल है, इंडिया टुडे ने इसको डाला है और आप देख सकते हो इसमें इन्होंने सारी डेट्स बता दी हैं, कट ऑफ कब कब डेट पे आएगी और जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कब स्टार्ट होगा। तो सब अभी देखते हैं इस वीडियो में। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फटाफट से इसको जान लेते हैं। सो फ्रेंड्स, इसमें इन्होंने बता दिया है कि registration for DU UG admission portal will be open from eight June to thirty June, यानी कि एट जून से स्टार्ट हो रहे हैं रजिस्ट्रेशन और तीस जून तक चलेंगे। फिर उसके बाद आप जो पेमेंट कर सकते हैं वो तीस जून की शाम पाँच बजे तक कर सकते हैं, ठीक है। और ये सारी चीज़ें आप सभी के जो बेसी के रिजल्ट आएंगे, ट्वेल्थ के बोर्ड के एग्जाम के रिजल्ट जो आएंगे उस पर डिपेंड करेगा। और अगर जल्दी रिजल्ट आ जाते हैं तो शायद जल्दी भी रजिस्ट्रेशन पोर्टल स्टार्ट हो सकते हैं, बट ये मैक्सिमम पीरियड लेके चल रहे हैं और ये डेट सारी टेंटेटिव हैं, ठीक है। This is not confirm, but ये आप ले सकते हैं कि ये डेट अभी कुछ सामने आई हैं और भी अभी डेट्स आएंगी, DU अपनी वेबसाइट पे ऑफिशियली भी डालेगा, बट ये टेंटेटिव हैं। तो मैं आपको बार-बार यही चीज़ बोल रहा हूँ कि टेंटेटिव है, ठीक है। The portal will be reopen from thirty first July and nine August, so student can update their class twelfth marks. Okay, and first cut off will likely to release any time between eleven August to fourteenth August. जो फर्स्ट कट ऑफ है वो आपकी इलेवेंथ अगस्त के से लेकर फोर्टीन अगस्त के बीच में किसी भी टाइम आ सकती है। और कट ऑफ एक तो ऑनलाइन आएगी, आप सभी को पता है, बट इसमें अभी भी इन्होंने ये चीज़ नहीं क्लियर की है कि जो एडमिशन होगा, जो स्टूडेंट कट ऑफ देखने के बाद जब एडमिशन लेने जाना होता है तो वो ऑनलाइन होगा क्या या फिर ऑफलाइन होगा, ये जानना भी बहुत ही ज़रूरी है। और इसके लिए भी काफ़ी अपडेट आएंगी, बट अभी कुछ भी नोटिफिकेशन नहीं है उसके रिगार्डिंग, ठीक है फ्रेंड्स। सेकंड कट ऑफ के लिए जो डेट है वो एटीन अगस्त से ट्वेंटी अगस्त के बीच में है। फिर आप बाकी डेट्स देख सकते हैं, ट्वेंटी थ्री अगस्त को आपकी थर्ड कट ऑफ, ट्वेंटी एट अगस्त को आपकी फोर्थ कट ऑफ, थर्ड सितंबर को आपकी फिफ्थ कट ऑफ, और जो फिर उसके बाद सीट वैकेंट रह जाएंगी तो वो स्पेशल कट ऑफ आएगी आपकी एट सितंबर को, ठीक है। तो ये डेट्स हैं, बट ये टेंटेटिव है, इट्स नॉट कंफर्म. सो बार बार मैं आपको ये बोल रहा हूँ, बट ये एटलीस्ट ये तो हो गया कि कब से स्टार्ट होंगे। आप सभी बहुत परेशान थे कि कब से एडमिशन स्टार्ट होंगे, हज़ारों कमेंट आ रहे थे कि कब एडमिशन स्टार्ट होंगे, कब होंगे स्टार्ट। बट ये भी अभी डिपेंड करता है कि अगर लॉकडाउन एक्सटेंड नहीं हुआ तो, और गवर्नमेंट ने, यूजीसी ने अगर ऑर्डर दे दिए कि आप सोशल डिस्टेंसिंग के थ्रू ऑनलाइन एडमिशन करवा सकते हैं, तो ऑनलाइन एडमिशन प्रोसेस क्या, अगर आप रजिस्ट्रेशन ही तो ऑनलाइन करवा सकते हैं, बट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और वो भी ऑनलाइन होंगे, बट उसके लिए भी आपको नोटिफिकेशन रिलीज़ करना होगा। तो अभी तक DU ने उस चीज़ के रिगार्डिंग कोई भी नोटिफिकेशन रिलीज़ नहीं की है।
उसका भी वेट करना होगा हम सभी को। और बट ये है कि हाँ आप रेडी हो जाओ, अब डेट एटलीस्ट आप सभी के सामने है। अगर आप इन डेट्स को भी मान के चलते हो तो आपका एडमिशन होने के चांसेस हैं और रिजल्ट जल्दी आ जाए आएगा। जैसे ही रिजल्ट आएगा एडमिशन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है अदर बोर्ड्स के रिजल्ट आ चुके हैं लगभग, बिहार बोर्ड और यूपी बोर्ड का भी कुछ दिनों में आने ही वाला है। तो धीरे धीरे सारे बोर्ड्स के रिजल्ट आ जाएंगे और फिर DU का एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। सो रेडी हो जाइए DU में आने के लिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ जो भी DU में एडमिशन लेने के लिए प्लान कर रहे थे, और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। And good luck, God bless you all.